Hello everyone and welcome back to our channel. आज की वीडियो में हम देखेंगे M&A के लिए जो बुक्स अवेलेबल है मार्केट में और इनमें से इंपोर्टेंट कौन सी है हमें क्या पढ़नी है क्या नहीं पढ़नी है So first of all which book I got is this one and ये बुक थी इस पे लिखा हुआ था ये टाइटल and इसमें लिखा हुआ है कि इसके अंदर ये ये subject cover है कि expected questions answers के साथ है general awareness, general intelligent, English and numerical सब कुछ दिया है इस बुक में GK और मुझे लग रहा है current affair and GK नहीं है इस बुक में बाकी सब है ठीक है and ये book around 200 की थी जादा महेंगी नहीं है तो आप देख सकते हैं ये फ्लपकाट या Amazon पर था आप किसी एक पे जाकर चख करना if you want you can buy this the next book which I get was this one सूर्या publication की थी ये previous one भी ये भी सूर्या publication की है पर ये 2019 का है इसका latest edition अभी तक नहीं आया इसमें भी वही चीज है English है general awareness से इसमें science भी है और reasoning भी है next is ये है Indian Army Nursing Assistance Recruitment इस पर बना हुआ है लेकिन इस book में ये नहीं लिखा हुआ था कि इस book में क्या-क्या materials है क्या material नहीं है और इसके reviews भी कुछ खास नहीं थे तो आप लोग देख लेना एक बार and this one इसके reviews अच्छे थे and इस पर अच्छे से लिखा हुआ था कि ये computer based है जो test है उसके साब से और इदर लिखा है 250 plus exam pattern multiple choice question और इस latest edition पर तो यह आप देख सकते हैं और ये Aryanth publication के है तो Aryanth publication के books अच्छी होती है तो if you are gonna buy अगर ये 4 options है ठीक है ये 4 books जो हमें मिली इसमें से I would suggest you to buy this one अगर आपको लेनी है तो ठीक है so next हमें क्या करने है सबसे पहले तो syllabus पता होना चाहिए अच्छे से पते चला कोई भी book अठाके पढ़े जा रहे हो और आपको syllabus ही नहीं पता है इसले बिस पताना चाहिए कि क्या आ रहा है क्या नहीं आ रहा है reasoning कैसे आते है verbal reasoning आते है या picture वाले reasoning आते है काफी सारे groups में देखा है या study channels पे वो reasoning कर रहा है बट picture वाली reasoning कर रहा है जोकि MNS पे नहीं आती picture वाली reasoning verbal reasoning आते है वो भी बहुत easy आती है ठीक है, आपको hard work करना है लेकिन right direction में, यह निकी कहीं पर भी कुछ भी पढ़े जा रहे हो regularly पढ़ो make notes and revise this is very important, हमने इतना सारा पढ़ लिया लेकिन revise नहीं करेंगे, तो सब भूल जाएंगे last तक, ठीक है science के लिए सिर्फ NCRT, it's more than enough bio physics, chemistry के आप NCRT पढ़ो, NEET के लिए जो prepare करे हो, वो bio chemistry और physics यहां नहीं आएगी ठीक है, इसमें बहुत basic questions आते हैं मतलब 2010 के पहले के जो NEETS होते थे, 2010 के पहले के, वो paper देखो, उसमें कैसे question है, तो वो सब इदर आ सकते हैं physics तो बहुत कम आती है, इस बार first time numerical आया था physics में ने तो numerical नहीं आता और chemistry भी okay okay आती है next है for GK and current affair GK and current affair के लिए आपको क्या करना है current affair regularly पढ़ना है आपको, और एक साल के पहले, जैसे मान लो अभी board रहे है कि exam जो होने वाला है वो March में होना वाला है March 21 में, ठीक है तो हमें कहां से कहां तक कर पढ़ना है March 2020 से लेके March 2021 तक कर पढ़ना होगा किसी website पर वो रहे January में होगा, तो हमें January से पढ़ना होगा पिछले एक साल का current affair पढ़ना होगा static GK तो आपको आना ही चाहिए, यह तो must है भी participate कर सकते हो Next for English कोई भी good book से पढ़ो जो जिस book में अच्छे से practice papers दे हुए है grammar के rules और वो सिब solve करके दे हुए है वो पढ़ो, vocabulary daily करो idiom phrases learn करो, idiom and phrases आते है और यह बहुत ही important है मतलब यह पढ़के दे सकते हो, ठीक है इसले question paper प्राक्टस करना है daily quiz लो English का बहुत सारे websites है जहां quiz available है यह तो इस group पे भी quiz होती है बहुत सारे telegram group पे quiz होती है और websites भी है जहां आपको जहां से अच्छा लग है वहां से daily quiz लो और synonym, antonyms, vocabulary के साथ जब करोगे तो यह साथ हमें करना है ठीक है एक word पढ़ा उसका हमने देखा उस word का usage कैसा है जैसे बहुत सारे word होते है word की usage positive way में हो रही है या negative way में हो रही है एक ही word के दो meaning होते है तो आपको वो पढ़ना उसके साथ synonym, antonyms, word का usage यह सब से important ही क्योंकि fill in the blanks आते हैं में इसमें ठीक है बहुत सारे words देदेंगे तो आपको उदर confusion नहीं होनीचे कि यहाँ पर क्या है fill in the blanks आते है odd one out यह सब आते है English के portion में ही आता है वो ठीक है तो यह सब देखके करना है English के लिए यह book में suggest करूंगी इसमें root words है root words क्या होता है जैसे एक ही word से सारे word बनते हैं तो यह root word हो गया है ठीक है fidelity, confident तो पहले इसका use कैसे हो रहा है positively हो रहा है negatively हो रहा है ठीक है and कितने type के word बनगे मानलो एक दिन हमने root word पकढ़ लिया और उससे हमने सारे कर लिये तो उससे हमें इससे याद हो जाएगा कि फिर डा रहा है तो इसमें यह होगा ठीक है, mnemonics I won't suggest you क्योंकि mnemonics में क्या होता है जब हम mnemonics से पढ़ते हैं mnemonics मतलब होता है कि कि किसी चीज का हमने short form बना के जैसे periodic table याद का निकले करते हैं तो mnemonics याद रह जाता है words भूल जाता है तो mnemonics मेरे साथ ऐसा होता है I don't know अगर आपको mnemonics से याद होता है तो आप mnemonics बना के पढ़ो and the second book is this one यह SP Bakshi की बुक है अधिहन्त पब्लिकेशन की इसमें general English है मैंने इसके लिए तो नहीं लिखा लेकिन देख के ले सकते है because इसके reviews बहुत अच्छे है और ने तो है एक और चीज Google पर आप जाना Google पर आप जाके सर्च करना ठीक है objective general English SP Bakshi तो आपको Google Books पे इसके free sample मिल जाएंगे 100 से जादा pages के free sample है यह book around 700 pages की है और आपको 100 से जादा pages इसके free में मिल जाएंगे तो आप उदर से read करके देखो मैंसे आप download नहीं कर पाऊगे पिट read करके देखो अगर आपको यह book अच्छी लग रही है तो आप खरीद लो नहीं लग रही तो मत खरीदो और क्या ठीक है that's all और अगर आपको किसी वीडियो का pdf चाहिए या कोई भी study material चाहिए तो आप telegram group join करके वहाँ पर बोल सकते है मेरे पास जो होगा मैं आपको provide कर दूंगी okay so that's all guys please hit the like button share this video and subscribe my channel thanks for watching